Hello friends, welcome back to my channel Aviation Dreamer and मैं हूं आपके दोस्त परेश। तो इस वीडियो के अंदर आप लोगों को मैं बताऊंगा AAI airport authority of India की एक लेटेस्ट ग्राउंड स्टाफ की वैकेंसी है, जहां पे आप लोगों की 400 प्लस आपकी पैन इंडिया बेसिस में यहाँ पे वैकेंसी चल रहे हैं। एंड ये जो वैकेंसी ये बेसिकली सिक्योरिटी स्क्रीनर पोजीशन के लिए। एंड सबसे अच्छा यहाँ पे बात है कि आपकी अगर आप अगर फ्रेशर हो तो डेफिनेटली यहाँ पे फ्रेशर लोगों को ये हायर किया जा रहा है, तो डेफिनेटली आप लोग अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने की प्रोसेस पूरा ऑनलाइन है, यहाँ पे आप लोग डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हो। बट यहाँ पे यस आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मैं दूंगा। एंड डेफिनेटली ये जो एआई की जो एक सब्सिडी है, जो बेसिकली AAICLAS जो logistic and alliance services company limited है, तो इसकी द्वारा बेसिकली लॉजिस्टिक सर्विस के द्वारा इसको हायरिंग किया जा रहा है। कभी कभी आप लोग सोचते होंगे कि एविएशन में क्या अभी कोई गवर्नमेंट जॉब बचा हुआ है, तो यहाँ पे एयरपोर्ट अथॉरिटी की ये जो वैकेंसी चल रही है ये गवर्नमेंट जॉब है। यहाँ पे गवर्नमेंट आप स्टाफ बन जाओगे अगर ये जॉब आप लोगों को मिलता है। एंड प्रॉपरली यहाँ पे सब्सिडीज़ वगैरह सब कुछ है, जो S C S T category में सब्सिडीज़ मिलता है, ये सारे इन्फॉर्मेशन आप लोगों को इस वीडियो के अंदर मिलेगा। तो वीडियो में जाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आप अगर मेरे चैनल पर नए हो एंड मेरे वीडियोस आप लोगों को हेल्प कर रहे हैं तो डेफिनेटली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो जॉब पोजीशन है वो है सिक्योरिटी स्क्रीनिंग पोजीशन के लिए है। एंड यहाँ पे 400 प्लस वैकेंसी है जो पैन इंडिया बेसिस में हो रहा है। तो आप लोग अगर यहाँ पे सिलेक्ट होते हो इस वैकेंसी में तो डेफिनेटली आपके यहाँ पे कोई पर्टिकुलर लोकेशन नहीं रहेगा, कंपनी आपको कहीं पे भी पोस्टिंग दे सकता है। एंड यहाँ पे नेक्स्ट एज की क्राइटेरिया की बात करें, जो क्राइटेरिया की बात करें यहाँ पे क्या क्या क्राइटेरिया देखा जाता है, तो नॉर्मली यहाँ पे 27 इयर्स आपके मैक्सिमम एज होना चाहिए, जो आपकी 19 मार्च 2023 के अंदर uh, 27 इयर्स के अंदर ही आपकी एज होना चाहिए। एंड यहाँ पे अगर आप S C S T category से बिलोंग करते हो तो 5 इयर्स के आपको रिलैक्सेशन मिलता है, और अगर आप लोग ओबीसी कैटेगरी की हो तो यहाँ पे आप लोग की 3 इयर्स की रिलैक्सेशन मिलता है। एंड उसके साथ साथ यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसीजर ऑनलाइन अप्लाई करना है, तो ऑनलाइन कैसे अप्लाई करना है यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, जो वेबसाइट की यूआरएल ये लोग दे के रखा है, ये जो पीडीएफ ऑफिशियल नोटिस इंफॉर्मेशन निकला है, ये नोटिस की लिंक मैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ पे जाके आप लोग ये सारे डिटेल्स चेक कर सकते हो। इवन इस लिंक में अगर आप लोग क्लिक करोगे तो आप लोगों को दिखेगा कि जो एयरलाइंस की जो एआई अथॉरिटी की जो वेबसाइट है वो वेबसाइट ओपन हो जाएगा। वहाँ पे जाके बस आप लोगों को करियर ऑप्शन में जाना है एंड करियर ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पे आप लोगों को ये जॉब की नोटिस मिलेगा। एंड यहाँ पे आप लोगों को अप्लाई पे क्लिक करने के बाद पहले आप लोगों को यहाँ पे लॉगिन करना पड़ेगा। एंड उसके बाद आप लोग डेफिनेटली यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस कर सकते हो। तो फर्स्ट टाइम अप्लाई कर रहे हो तो यहाँ पे आप लोगों को रजिस्ट्रेशन करना है, रजिस्टर टू अप्लाई। एंड उसके बाद आप लोग लॉगिन करके जो भी इंफॉर्मेशन मांगेंगे वो सारे इन्फॉर्मेशन आप लोग फिल कर सकते हो। एंड उसके बाद मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अप्लाई करने से पहले ये इस वीडियो को और भी आप लोगों को देखना है, क्योंकि यहाँ पे और जो सारे इन्फॉर्मेशन है वो सारे इन्फॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अप्लाई करने से पहले आप लोगों को ये सारे इन्फॉर्मेशन आप लोगों को प्लीज़ पता करना है। एंड यहाँ पे एप्लीकेशन कुछ फीस होगा जो आप लोगों को सेवन फिफ्टी रुपीज़ आप लोगों को आप लोगों से चार्ज किया जाएगा। एंड ये नॉन रिफंडेबल अमाउंट होगा। एंड ये अगर आप लोग S C S T category से बिलोंग करते हो एंड वोमेन कैंडिडेट्स हो तो आपके लिए कोई फीस नहीं होगा। बट इसके लिए आपके पास जो एस सी एस टी की सर्टिफिकेट है वो प्रॉपर सर्टिफिकेट गवर्नमेंट से ऑथोराइज्ड होना चाहिए, तभी आप लोग ये फ़ायदा उठा सकते हो। अदरवाइज़ आप लोगों को वो पैसा वो जो पे, फीस पे करना पड़ेगा। एंड अप्लाई करने के लिए आपके पास क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया या क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, यहाँ पे आपके टेंथ स्टैंडर्ड की जो भी आपके सर्टिफिकेट है वो चाहिए होगा। आपकी ग्रेजुएशन की सर्टिफिकेट या डिग्री आप कंप्लीट किए हो तो उसके सर्टिफिकेट, ग्रेजुएशन की मार्कशीट, आपकी कास्ट की सर्टिफिकेट, अगर आप S C S T category mention कर रहे हो या ओबीसी मेंशन कर रहे हो तो आपकी कास्ट की कैटेगरी की सर्टिफिकेट वेरी इंपॉर्टेंट है। आपके आधार कार्ड की कॉपी चाहिए होगा। एंड उसके बाद अगर आप लोग एक सर्विस मैन हो तो आप लोगों की जो भी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट होगा वो सारे डॉक्यूमेंट यहाँ पे आप लोगों को चाहिए। एंड नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हो आप लोग एप्लीकेशन फ़ीस आप लोगों को ऑनलाइन पे करना है, यहाँ पे मेंशन कर दिया है। एंड उसके बाद latest passport size colour photography, आपको जो भी पासपोर्ट साइज कलर फोटोग्राफी है वो चाहिए होगा। एंड स्कैन सिग्नेचर, आपके सिग्नेचर जो है जैसे हम लोग ऑनलाइन अप्लाई करते हैं तो वहाँ पे स्कैन सिग्नेचर चाहिए होते हैं, इस टाइप का आपको सिग्नेचर करके फिर उसको स्कैन करके आप लोगों को अपलोड करना है। तो ये सारे रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है, ये छोड़ के भी यहाँ पे और भी सारे रिक्वायरमेंट क्राइटेरियाज होगा, तो ये सारे चीज़ आप लोग थोड़ा सा देख लेना है आप लोगों को यहाँ। सो यहाँ पे आप लोगों का जो भी इंटरव्यू प्रोसेस होगा, यहाँ पे दो राउंड्स, एक रिटन एग्जाम होगा और एक आप लोगों की पीआई राउंड जो पर्सनल इंटरेक्शन राउंड होगा। तो यहाँ पे जो रिटन एग्जाम होगा वहाँ पे आप लोगों की पासिंग मार्क्स होगा सिक्सटी परसेंट एंड जो आप लोगों की इंटरेक्शन राउंड होगा वहाँ पे आप लोगों की पासिंग मार्क्स होगा फिफ्टी परसेंट। तो यहाँ पे जो बेसिकली यहाँ पे जो परसेंटाइल आप लोगों को बताया गया है ये सारे परसेंटाइल को आप लोग ध्यान में रख के फिर आप लोग प्रिपरेशन करोगे। एंड उसके बाद आप लोग की स्टेशन ऑफ पोस्टिंग कोई भी इंडिया पैन इंडिया बेस में कोई भी स्टेशन में ये पोस्टिंग हो सकता है। एंड यहाँ पर रिजर्वेशन जो भी सर्विसेज आप लोगों को बताया गया है बहुत सारे रिजर्वेशन की कैटेगरीज में आप लोगों को छूट मिलेगा। एंड पे एंड अलाउंसेस के बारे में यहाँ पे बताया जाता है। तो, तो अगर आप लोग सिक्योरिटी स्कैनर पोजीशन में एआई अथॉरिटी में आप लोग अगर अप्लाई करते हो एंड आपकी सिलेक्शन हो जाता है, then उसके बाद आप लोगों की सिक्स मंथ की ट्रेनिंग चलेगा, जो ट्रेनिंग के दौरान आपकी सैलरी होगा, जो प्रोविजनिंग पीरियड बोला जाता है, प्रोविजनिंग पीरियड में आप लोग की फिफ्टीन थाउजेंड पर मंथ आपकी सैलरी मिलेगा। एंड उसके बाद से यहाँ पे आप लोग जब एक परमानेंट स्टाफ बन जाओगे तब आपकी सैलरी यहाँ पे thirty thousand to thirty four thousand के अंदर आपकी सैलरी होगा। एंड उसके साथ साथ आपकी पीएफ होगा, ग्रेचुइटी होगा, leave leaves as per the rules and company, and आप लोगों की मेडिकल पॉलिसीज होगा, ये सारे चीज़ आप लोगों को डेफिनेटली कंपनी की तरफ से मिलेगा। एंड ये एज पर द गवर्नमेंट जो डी ए पी ए जो भी होता है, ये सारे चीज़ आप लोगों को as per the government rules जो भी कंपनी के नॉर्म्स होगा उसी हिसाब से आप लोगों को मिलेगा। सो, ये सारे चीज़ आप लोग याद रखिएगा अप्लाई करने से पहले। एंड उसके साथ साथ यहाँ पे जो ट्रेनिंग प्रोसीजर है, तो ये ट्रेनिंग प्रोसीजर आपके ज्वाइनिंग होने के बाद टोटल सिक्स मंथ की ट्रेनिंग पीरियड रहेगा। यहाँ पे ट्रेनिंग पीरियड के अंदर आपके एपसेक की ट्रेनिंग होगा एंड उसके बाद एयरपोर्ट और एट एयरपोर्ट कुछ ट्रेनिंग होगा एयरपोर्ट के अंदर। उसके बाद एपसेक बेसिक की एक कोर्स होगा, उसका भी सर्टिफिकेशन होगा। एंड एयरपोर्ट से एयरपोर्ट में फिर से आपके ऑन जॉब ट्रेनिंग होगा। एंड उसके बाद स्क्रीनिंग प्री सर्टिफिकेट कोर्सेस यहाँ पे ट्रेनिंग होगा। उसके बाद टेस्टिंग एंड सर्टिफिकेट की ट्रेनिंग होगा यहाँ पे जो स्क्रीनर की होता है, एंड ये बी सी एस की तरफ से किया जाएगा। एंड यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है जो ट्रेनिंग आपको प्रोवाइड किया जाएगा कंपनी की तरफ से, ये सारे ट्रेनिंग की एक एग्ज़ाम, एक सर्टिफिकेशन होता है। तो आपको ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद एग्ज़ाम क्लियर करना पड़ेगा। अगर आप लोग फर्स्ट टाइम एग्ज़ाम क्लियर नहीं कर पाया तो आपकी एग्ज़ाम दोबारा अटेंड करने के लिए, मतलब टू टाइम्स कंपनी आपको अटेंड करने के लिए देंगे। एंड जो ट्रेनिंग पीरियड में आप लोगों को सैलरी मिल रहा था टेन थाउजेंड करके, अगर आप लोग फर्स्ट अटेम्प्ट पे आप लोग क्लियर नहीं कर पाया, सेकेंड अटेम्प्ट फिर से ले रहे तो आपकी सैलरी टेन थाउजेंड करके मिलेगा। तो ये सारे चीज़ आप लोगों को पता होना चाहिए। और भी डिटेल्स में आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हो एंड चेक करके फिर आप लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। और अगर अप्लाई करने में कोई भी दिक्कत आए तो डेफिनेटली वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाके मुझे बताइए, मैं डेफिनेटली इसके ऊपर आप लोगों को वीडियो बना के दूंगा अप्लाई करने की प्रोसीडियर के ऊपर। मुझे नहीं लगता है अप्लाई करने में कोई भी दिक्कत आएगा, डेफिनेटली, डेफिनेटली आप लोग online without any issue apply कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में with new job update. So thank you very much, have a nice day, take care and bye bye.